जय हिंद aspirants, welcome back to our channel join MNS academy. So जैसे कि आपको दिख रहा है, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, स्पेशली फॉर दो स्टूडेंट्स जो आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं या जो वार्ड हैं ऑफ डिफेंस पर्सनल। सो अगर आपको याद हो तो प्रीवियस वीक मैंने यूट्यूब के कम्युनिटी सेक्शन पे आप लोगों से पूछा था कि are you a ward of defence personnel और are you a civilian. So आप लोगों ने वोटिंग की है एंड उसके हिसाब से मुझे पता चला कि 42% हमारे जो स्टूडेंट्स हैं they do belong from army background. So ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को कम्प्लीटली देखें एंड अगर आपको ये पसंद आए तो इसको लाइक भी करना है एंड आप जितने भी ऐसे बच्चों को जानते हो जो आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं उनके साथ शेयर भी ज़रूर करना। सो ये वीडियो थोड़ी लेंदी ज़रूर हो सकती है बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगी। So do watch till end. So आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि Army Nursing College है क्या, इसमें आप एडमिशन कैसे ले सकते हो, कौन-कौन एडमिशन ले सकता है, इसका टेस्ट कब होता है, इसकी Eligibility क्राइटेरिया क्या है, Fees कितनी होती है, लोकेशन कहाँ है एंड जो भी आपके डाउट होंगे इससे रिगार्डिंग वो सब आज हम यहाँ पे देख लेने वाले हैं। Okay, so firstly army nursing college जो है, जो ए सी एन के नाम से भी जाना जाता है, ये इस्टेब्लिश किया गया था for female dependent of army personnel. ठीक है, तो कोई भी ऐसी फीमेल है जो आर्मी पर्सनल पे डिपेंडेंट है या एक्स सर्विसमैन पे डिपेंडेंट है, उनके लिए ये कॉलेज स्टार्ट किया गया था। मतलब आपके पापा या आपकी मम्मी आर्मी में होने चाहिए, तब आप इस कैटेगरी में आओगे। ए एन सी जो है ये आर्मी वेलफेयर सोसाइटी के अंडर वर्क करता है और उसी के अकॉर्डिंग इनके बहुत सारे आर्मी स्कूल्स हैं जिसमें आप हम 1 से लेकर 12 तक की पढ़ाई भी करते हैं। बहुत सारे बच्चे यहाँ होंगे जो आर्मी पब्लिक स्कूल के होंगे, ठीक है, एंड इनके अंडर 12 कॉलेजेस भी आते हैं। तो आर्मी कॉलेज ऑफ nursing जो है ये वन ऑफ देम है। एज़ फॉर लोकेशन ये कॉलेज पंजाब में है, एग्जैक्टली बोलूँ तो फरीदकोट जलंधर में है। अभी हम थोड़ा और हॉस्टल एंड कॉलेज के बारे में ही बात कर लेते हैं, देन वी विल गो कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हो, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है। ओके, सो कॉलेज में ही आपको हॉस्टल में ही रहना पड़ेगा। हॉस्टल फैसिलिटीज़ जो है वो अवेलेबल रहेंगी आपको और सारे स्टूडेंट्स जो यहाँ पे होती हैं, गर्ल्स ही होती है इस कॉलेज में, वो सारी गर्ल्स जो हैं कंपलसरी है कि वो हॉस्टल में ही रहे, किसी को भी बाहर प-, नहीं अलाउड होता। एंड जो भी आपके चार्जेस होंगे मेस वगैरह के, वो स्टूडेंट को ही एक्सपेंसेस उठाने पड़ते हैं। सो, अभी आप पूरी वीडियो देखिए और अगर आपको और इंटरेस्ट आ रहा है इसमें और आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो, तो इस कॉलेज का जो प्रोस्पेक्टस है वो मैं आपके साथ हमारे telegram channel पे शेयर कर दूंगी। तो हमारे telegram channel है Join MNS Academy, आप उससे जुड़ सकते हैं एंड वहाँ से वो प्रोस्पेक्टस ले सकते हो। अब बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। तो जो कैंडिडेट है वो सिलेक्ट होता है यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन टेस्ट से, ठीक है, जिसको ये ओ ए टी बोलते हैं, और ये कंडक्ट होता है army institute of nursing Guwahati and army college of nursing दोनों में। तो आप centre throughout the country choose कर सकते हो, सिर्फ इंडियन स्टूडेंट ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
सो, आज हम आर्मी कॉलेज ऑफ nursing की बात कर रहे हैं, उसी तरीके से आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ nursing भी है। तो जो टेस्ट कंडक्ट होता है वो आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ nursing करवाती है। इस टेस्ट को देने के बाद ही आप इन दोनों कॉलेज में से किसी कॉलेज में भी जा सकते हो। जो मीडियम होता है टेस्ट का वो इंग्लिश ही होता है और इसमें लाइक एम एन एस ओनली यहाँ पे भी इन्होंने बोला है कि जो स्टूडेंट है उसको बेसिक स्किल आनी चाहिए कम्युनिकेशन इन इंग्लिश। एग्जामिनेशन जो है वो एनुअली होता है मई या जून में। इसके जो फॉर्म्स होते हैं वो अप्रैल में आ जाते हैं। यही रीज़न है कि मैं आपको ये वीडियो अभी प्रोवाइड कर रही हूँ। तो अप्रैल मिड में इनके एप्लीकेशन फॉर्म्स आना स्टार्ट हो जाते हैं और मई या जून में इनका एग्ज़ाम हो जाता है। अब सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, जो आपका ऑनलाइन एडमिशन टेस्ट होता है ओ ए टी, ये जैसे मैंने अभी बताया ए सी एन और आई ए एन दोनों के लिए होता है, मतलब Army Nursing College और आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ nursing दोनों के लिए होता है। नाइन टोटल आपको सेंटर्स यहाँ पे अलॉट किए जाते हैं कि आप इस नाइन पर्टिकुलर सिटीज़ में कहीं पे भी जाके दे सकते हो। अनलाइक एम एन एस यहाँ पे आपका पेपर दो घंटे का होता है, ना कि डेढ़ घंटे का, बट यहाँ पे सब्जेक्ट सेम है जैसे कि physics, chemistry, biology, English and general awareness. तो जो आप सब्जेक्ट एम एन एस के लिए पढ़ रहे हो वही सब्जेक्ट यहाँ पे भी रहते हैं। सो इसमें ऐसा नहीं होगा कि इस कॉलेज के लिए आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा, आप जो एम एन एस के लिए पढ़ रहे हो उसी हिसाब से आप यहाँ पे भी टेस्ट दे सकते हो। थोड़ा सा डिफरेंट है, हम आगे बात करते हैं उसके बारे में। तो जो आपका एग्ज़ाम है ये नाइन सिटी में कंडक्ट होगा। सेंटर जो है आपको एग्जैक्ट आपके एडमिट कार्ड पे प्रिंट होके आएगा। आप चॉइस या प्रायोरिटी दे सकते हो एग्ज़ाम सेंटर के लिए और आप तीन सेंटर चूज़ कर सकते हो, उसी के हिसाब से आपको आएगा। मतलब जो आपका क्लोजेस्ट होगा वहाँ पे उसी हिसाब से चूज़ करना। जैसे मान लो अगर आप पंजाब में ही रहते हो तो आप अपना लोकेशन जो है या सेंटर है उसको पंजाब में या जलंधर में चूज़ करना। तो कौन कौन से नाइन सेंटर है मैं आपको वो भी बता देती हूँ। जलंधर कैंट में, बैंगलोर, दिल्ली, जयपुर, लखनऊ, पुणे, नागपुर, कोलकाता एंड गुवाहाटी, ये इनके नौ सेंटर है। तो आप अपने हिसाब से देख लो कि आपका जो लोकेशन है वो कहाँ है, उसके हिसाब से आप अपनी प्रायोरिटी डाल देना। एंड ये just ward of defence personnel के लिए ही होता है, तो ऐसा भी नहीं है कि आपका जो लोकेशन है, एग्जाम सेंटर है वो आपसे दूर देगा, कहीं ना कहीं ऐसे एरिया में ही देगा जहाँ पे आर्मी कैंटोनमेंट हो। ठीक है, जैसे यहाँ पे तो मेंशन ही है कि जलंधर कैंट, तो कैंट के आसपास ही आपका रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं कि type and conduct of examination किस तरीके से होता है और क्या टाइप है। तो एग्जाम में आपके यहाँ टोटल 120 क्वेश्चन रहते हैं। एम एन एस में आपका 150 क्वेश्चन रहता है, यहाँ पे आपका 120 क्वेश्चन रहता है। मल्टीपल चॉइस फॉर्मेट में ही आपका रहेगा। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में आपको दिया हुआ है, ठीक है। सो पार्ट वन में आपका बायो का टेस्ट होगा जिसमें टोटल 50 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। 25 मार्क्स का बोटानी रहेगा और 25 मार्क्स का जूलॉजी। तो यहाँ पे आपको साइंस पे थोड़ा ज़्यादा फोकस देना होगा, अनलाइक एम एन एस जहाँ पे आपके तीनों सब्जेक्ट के इक्वल वेटेज रहते हैं, ठीक है। तो 25 marks botany and 25 marks zoology. Next है पार्ट टू जिसमें आपको फिजिक्स यहाँ पे बताया गया है और फिजिक्स के भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे 25 मार्क्स के।
नेक्स्ट है केमिस्ट्री, इसका भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन 25 मार्क्स का। लास्ट में है इंग्लिश 10 मार्क्स का एंड जनरल अवेयरनेस 10 मार्क्स का। तो ये जस्ट टेन टेन मार्क्स का मतलब बहुत ही थोड़ा पोर्शन है इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस के लिए। टोटल ये ट्वेंटी मार्क्स का। और आप अपने सब्जेक्ट्स देख लीजिए जो साइंस के हैं उसी के वेटेज यहाँ पे ज़्यादा है। टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका साइंस का ही वेटेज है। So considering many student appear for NEET as well as M N S at the same time, तो ये आपके लिए ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होने वाला है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। सिलेबस जो है जैसे हर एग्ज़ाम का रहता है, इसमें भी वही है, स्टैंडर्ड सिलेबस है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का। आप अगर स्टेट बोर्ड से पढ़े हो, इंडियन यूनिवर्सिटीज़ या जो भी C B S E, I C S E ऐसे बोर्ड्स होते हैं, किसी से भी पढ़े हो तो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का आपका जो सिलेबस होता है उसी के बेस पे आपका ये क्वेश्चन पेपर आएगा। कैसे आपको मार्क्स मिलेंगे ना, यहाँ पे एक और चीज़ अलग है एम एन एस से कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग प्रोवाइड की जाती है। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मार्क्स अवार्ड किया जाता है। At the same time if you have done any incorrect answers आपका डिड्यूस कर दिया जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव स्कोर्स। बात करें अगर कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर की तो ये काफ़ी अच्छा कॉलेज है दिखने में। जो इमेजेस शेयर की है वहाँ से देखने से आपको पता चल रहा है, जैसे कि इनके अलग अलग लैब है, microbiology lab, nursing fundamental lab, computer lab, anatomy and physiological lab. तो बहुत ही अच्छा कॉलेज है। एंड जो आपने स्टार्टिंग में फ़ोटो देखी Army Nursing College की, तो कैंपस बहुत अच्छा है। Like images of their labs, they have mentioned कि students are also sent on tours Science City, Kapurthala, Wagah border, Amritsar and इस टाइप की और भी वहाँ पे जो जगह है वहाँ पे स्टूडेंट्स को लेके जाते हैं। एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ मुझे लगी यहाँ पे ये मेंशन किया है कि जब आप उस कॉलेज में होते हो तो आपको रिसर्च एंड रेफरल हॉस्पिटल जो दिल्ली का है, जो बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल माना जाता है, एंड आपका इंटरव्यू भी यहीं होता है एम एन एस का, ठीक है। तो आर एन आर हॉस्पिटल दिल्ली, यहाँ पे भी आपको लेके जाया जाता है। बाकी ये घूमने वाली जगह तो आप भी जा सकते हो खुद से, ठीक है, लेकिन इस हॉस्पिटल में आपको कोई घूमने जाने नहीं देगा। So this is kind of important. और इतने बड़े आर्मी के हॉस्पिटल में जो आपको एक प्रॉपर एक्सपीरियंस मिलेगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया है कि इनकी जो कॉलेज है वहाँ पे काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ है रिक्रिएशनल और हेल्थ से लेके, जैसे आपको कैफेटेरिया, जिम, टीवी रूम, ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। मेडिकल केयर आपको पूरे टाइम अवेलेबल रहेगा कैंपस में। अगर आप बीमार बीमार पड़ते हो तो वही लोग वहाँ पे ट्रीट करेंगे। जो भी आपका डिपेंडेंट सर्टिफिकेट होता है उसको आपको सबमिट करना होता है at the time of admission. तो आपको पता है आप नॉर्मली भी अगर बीमार होते हो तो आप एम एच या हॉस्पिटल्स में जाते हो अपने, तो वहाँ पे आपको अपना डिपेंडेंट सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है, तभी आर्मी के जो भी हॉस्पिटल होते हैं आपको वहाँ पे ट्रीट करते हैं। तो वही वाला जो डिपेंडेंट कार्ड आपका होता है ये आपको सबमिट करना होगा कॉलेज में at the time of admission. Next हम बात करते हैं Placement की, and this is very important. आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो तो Placement आप सबसे पहले चेक करते हो, ठीक है। तो Army Nursing College जो है जालंधर का, इंटरव्यूज़ ऑर्गेनाइज करता है जो भी अच्छे हॉस्पिटल है उस लोकेलिटी में या जो भी मेट्रो सिटीज़ है उधर के। और इन्होंने मेंशन किया है कि ये हंड्रेड परसेंट Placement प्रोवाइड करते हैं हर साल, लेकिन कोई गारंटी नहीं है ऐसा कि आपको कॉलेज जब आप छोड़ोगे उसके बाद military nursing service में जॉब मिले या किसी आर्म फोर्स में जॉब मिले। तो ये चीज़ अगेन एम एन एस से अगर आप कंपेयर करोगे तो यहाँ थोड़ा आपका अलग हो जाता है। आपको ज़रूरी नहीं है कि military nursing service में ही एज जॉब ऑफर की जाएगी या आप आर्मी के हॉस्पिटल में जॉब करोगे, आपको यहाँ पे Placement दिया जाएगा लेकिन वहाँ नहीं दिया जाएगा, ऐसा प्रॉपरली वहाँ मैंशनड है, ठीक है। जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, स्टूडेंट्स को एनकरेज किया जाता है कि वो और भी एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपेयर करें। कोचिंग प्रोवाइड की जाती है सीरियस रिटन एग्जामिनेशन के लिए ताकि वो एक आर्मी में ऑफिसर बन पाए। और अगर आप military nursing service में जाना चाहते हैं उसके लिए भी गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं अगर आप वॉलंटियर हो तो। तो चार साल तक तो आपका यहाँ पे कोर्स चलेगा, वो आपको करना होगा। उसके बाद अगर आप वॉलंटियर हो, उसके बाद आप चाहते हो कि नहीं आपको एम एन एस में ही जाना है, तो ये यहाँ पे आपको उसके लिए कोचिंग या गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ इन्होंने ये भी मेंशन किया है कि इनके स्टूडेंट्स जो हैं उनका सिलेक्शन एम एन एस में हुआ है, ठीक है। सो 2005 में ये कॉलेज बना था, मतलब अभी इनके 18 साल पूरे हो चुके हैं। तो टिल 18 इयर्स इनके 145 स्टूडेंट्स जो है वो एम एन एस या आर्म फोर्स में उन्होंने ज्वाइन किया है, जिन्होंने अपना एग्ज़ाम वगैरह दिया और उसके बाद मेरिट में वो क्वालिफाई हुए, ठीक है। तो ऐसे ही नहीं कि आप चाहते हो और आपने बोला मुझे एम एन एस में जॉब चाहिए तो मिल जाएगा, आपको उसके लिए अगेन एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो अगर आप बहुत ही ज़्यादा पैशनेट हो एम एन एस के लिए और आप बहुत साल से ट्राई कर रहे हो, आपका नहीं हो रहा है एम एन एस में, तो ये एक बहुत अच्छा अल्टरनेटिव है आपके लिए। Let's say that worst scenario आपका एम एन एस में नहीं भी होता है, चार साल का आपने यहाँ से अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया, लेकिन फिर भी अगर आप किसी आर्मी के कॉलेज से अपना कोई डिग्री हासिल कर रहे हो as compare to private college, तो आर्मी कॉलेज ही ज़्यादा बेटर रहेगा। और भी काफ़ी चीज़ें यहाँ मेंशन की, आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायरमेंट है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो। देन ये भी बताया आपको कॉलेज से रिमूव भी किया जा सकता है अगर आप प्रॉपर डिसिप्लिन में नहीं रह रहे हो तो, अगर आप ट्रेनिंग के टाइम शादी कर लेते हो तो यहाँ पे भी आपका एज क्राइटेरिया सेम है, ठीक है। सेवनटीन आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए और ट्वेंटी फाइव आपका मैक्सिमम एज होना चाहिए, आप अनमैरिड होने चाहिए, ठीक है। तो ट्रेनिंग के टाइम आप शादी नहीं कर सकते हो। आपकी अगर एकेडमिक प्रोग्रेस भी अनसेटिस्फैक्ट्री है तो आपके जो भी कॉलेज के चेयरमैन होंगे ये सब आपका चेक करते रहेंगे कि आप ढंग से पढ़ रहे हो या नहीं और क्या-क्या चीज़ें हैं। देन एक और चीज़ मेंशन है कि अगर आपने कोई फॉल्स चीज़ें बताई है during the time of admission, अगर आप वार्ड ऑफ डिफेंस पर्सनल नहीं हो और आपने कुछ ऐसे फॉल्स डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करके एडमिशन ले लिया है, इन केस बाद में पता चलेगा तो फिर आपको बीच से ही निकाल दिया जाएगा, ठीक है। देन अगर आपने मेडिकल हिस्ट्री, यहाँ पे भी आपका मेडिकल टेस्ट होता है बाद में जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तो, तो मेडिकल हिस्ट्री अगर गलत प्रोवाइड की है एडमिशन के टाइम पे या काउंसलिंग के टाइम पे। And last they have mention getting pregnant while undergoing training.
सो ये छः पॉइंट्स दिए कि इस बेसिस पे रिमूवल हो सकता है। Now at the last let's talk about fees. So यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि कॉलेज और जो हॉस्टल फ़ीस है वो आप ऑनलाइन ही पे करेंगे। प्रॉपर किस किस चीज़ की क्या क्या फ़ीस है वो भी इन लोगों ने मेंशन की हुई है, जैसे कि कॉलेज फ़ीस आपका क्या है, ट्यूशन फ़ीस क्या है, जो भी अदर चार्जेस लगेंगे like admission fees, computer lab fees, sports fees, library fund, examination fund. तो हर चीज़ के लिए यहाँ पे इन लोगों ने अलग से कॉलम बना के मेंशन किया है। College magazine fund, electricity and water charge, बहुत सारे ऐसे कॉलम्स हैं एंड टोटल आप देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें इनके प्रोस्पेक्टस में मेंशन है। ओवरऑल मैं यही कहना चाहूँगी कि एक बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव है अगर आप एम एन एस में आपका एडमिशन नहीं हो पा रहा है, अगर हो पा रहा है, आप उस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या आपको लग रहा है कि आपका हो जाएगा उसी में, then that's very good. In case नहीं हो रहा है, आप तीन चार साल से ट्राई कर रहे हो और आप nursing में ही इंटरेस्टेड हो, तो आप इस कॉलेज को ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। So that is it in this video guys. अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो please give it a thumbs up. And अगर आप किसी ऐसे स्टूडेंट्स को जानते हो जो nursing के लिए काफ़ी पैशनेट है पर उनका अनफॉर्चुनेटली एम एन एस में नहीं हो पा रहा है, तो must recommend them this college. Thank you so much for watching. Do subscribe अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। एंड हमारे सोशल मीडिया के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप टेलीग्राम एंड Instagram से भी कनेक्ट हो सकते हो। एंड अगर आप एम एन एस के लिए ही पर्टिकुलरली प्रिपेयर कर रहे हो तो आप हमारा ऐप भी चेक कर सकते हो, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ही आपको मिल जाएगी, या आप प्ले स्टोर से join MNS Academy आपको डाउनलोड कर सकते हो। Again thank you so much for watching.